Hello everyone, augastu learning में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विवेक चौधरी और आज हम आपके सामने ratio and proportion की सेकंड क्लास लेकर के आए हैं। इससे पहले भी हमने ratio and proportion आपका मेंस जो मेंस का सॉरी जो आपका कंप्लीट मैथमेटिक्स स्टार्ट हो रहा है Maths Special में, इसमें पिछली क्लास में भी कुछ क्वेश्चंस कराए थे। हालांकि उनका लेवल थोड़ा अच्छा था, अच्छे लेवल के क्वेश्चंस थे, बट इजी लेवल के और पैटर्न पूरा का पूरा प्रोसेस मैंने आपको एक्सप्लेन करके बताया था। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास नए क्वेश्चंस के साथ। पहला क्वेश्चन देखो भाई, फर्स्ट क्वेश्चन में कहा है कि जब कक्षा ए से पांच बच्चे, कक्षा ए से पांच बच्चे कक्षा बी में शामिल होते हैं तो दोनों कक्षाओं में बच्चों की संख्या समान हो जाती है। यदि बी से बच्चे ए में जुड़ते हैं तो ए में बच्चों की संख्या बी में बच्चों की संख्या से दोगुनी हो जाती है। तो ए और बी में बच्चों की संख्या का अनुपात बताना है आपको। ठीक है, तो आप चाहो तो इसको ऑप्शन से भी कर सकते हो। मतलब इसने सीधा कहा है कि ए क्लास से पांच बच्चे बी में जाते हैं, तो ए क्लास से जब पांच बच्चे बी में जाएंगे तो क्या होगा, दोनों क्लासेस में बच्चों की संख्या इक्वल हो जाती है। It's mean मान लो अगर बी जो क्लास है उसमें पांच बच्चे हैं, एक्स बच्चे हैं ना, तो ए में कितने होंगे, एक्स प्लस दस होंगे। अब जब इससे पांच बच्चे इस क्लास में चले जाएंगे तो जाने पर यहां पर एक्स प्लस पांच हो जाएंगे और यहां भी एक्स प्लस पांच हो जाएंगे, दोनों इक्वल होंगे। तो एक चीज तो हमें क्लियर हो गई कि क्लास ए और क्लास बी में बच्चों की संख्या का जो ratio है, बच्चों की संख्या का जो डिफरेंस है वो है टेन। आगे दिया है कि यदि बी से बच्चे ए में जुड़ते हैं, if children from B join A then the number of children in A becomes double the number of children in B. मतलब अगर इसमें से पांच बच्चे इधर आ जाएं तो ए में कितने आएंगे, ए में तो हो जाएंगे भाई एक्स प्लस फिफ्टीन और बी में रह जाएंगे x plus x minus five. अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये जो एक्स प्लस फिफ्टीन है ना, ये डबल है एक्स माइनस फाइव के, मतलब एक्स माइनस फाइव का डबल करने के बाद आ जाता है एक्स प्लस फिफ्टीन। जब आप डबल करोगे ये टू एक्स हुआ और ये एक्स, डिफरेंस हो गया एक्स, और ये होगा टेन, ये है फिफ्टीन, उधर जाके ऐड करेंगे तो टोटल हो जाएगा ट्वेंटी फाइव।
X की वैल्यू आ गई 25। तो ratio कितना आएगा? बी के पास 25 स्टूडेंट होंगे इनिशियली और ए के पास होंगे 35। इनका जब आप ratio निकालोगे तो 5 से दोनों की दोनों वैल्यू डिवाइड हो जाएंगी और फाइव इज टू सेवन, ए में बच्चों की संख्या का बी में बच्चों की संख्या से अनुपात पूछा हुआ है इसने, तो पांच अनुपात सात आना चाहिए इसका right answer. Five is to seven is the right answer. देखो जब पहली कंडीशन क्या है कि जब इससे पांच स्टूडेंट इसमें जाएंगे तो यहां भी थर्टी होंगे और यहां भी थर्टी होंगे। सेकंड कंडीशन ये है, if children from B join A then the number of children in A become double the number of children in B. अगर यहां से पांच स्टूडेंट इसमें जाते हैं 25 के तो ये 20 रह जाएंगे और ये 40 हो जाएंगे, तो सेकंड इक्वेशन भी सेटिस्फाई हो रही है। तो दोनों की दोनों कंडीशन अगर सेटिस्फाई हो रही हैं तो फाइव इज टू सेवन यही होगा। अच्छा, ए और बी का हो जाएगा सेवन इज टू फाइव, ये ही होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि ए अनुपात बी बराबर ग्यारह अनुपात सात और बी अनुपात सी पांच अनुपात उन्नीस, तो ए बी सी बताना है आपको। ए इज टू बी ये तो दिया हुआ है eleven is to seven and B is to C है, ये है फाइव इज टू नाइनटीन। तो सेवन को इस साइड में लिखेंगे, फाइव को इस साइड में लिखेंगे, मल्टीप्लाई करने पर ये वैल्यू हो गई पचपन, ये होगी पैंतीस और ये हो जाएगी वन हंड्रेड एंड थर्टी थ्री। तो ये होता है आपका ए बी सी तीनों का रेस्पेक्टिव ratio निकालने का तरीका कि ए और बी का लिखो और जो नेक्स्ट वैल्यू है उसको लिख के सबकी मल्टीप्लाई करके direct answer. It's mean option number first will be the right answer. Next question है कि in a proportion the product of first and fourth term is seventy and that of the second and third term is three point five Y. एक समानुपात में पहले और चौथे पदों का गुणनफल सत्तर है और थ्री पॉइंट फाइव वाई में दूसरे और तीसरे पदों का गुणनफल है, मतलब ये है थ्री पॉइंट फाइव वाई दूसरे और तीसरे पदों का गुणनफल, तो वाई का मान बताना है। ये देखो, खैर हमें पता है कि किसी भी समानुपात में पहला गुणा चौथा पद first and fourth term equal to होता है सेकंड एंड यानी कि दूसरा व तीसरा पद, दूसरा गुणा तीसरा पद। अब क्वेश्चन में दिया है कि प्रोडक्ट जो है ना फर्स्ट एंड फोर्थ टर्म का, पहले और चौथे टर्म का जो प्रोडक्ट है वो सत्तर है, इक्वल होगा किसके, सेकंड एंड थर्ड टर्म के, और ये दिया हुआ है थ्री पॉइंट फाइव वाई। तो यहां से आप थ्री पॉइंट फाइव से इसको डिवाइड करोगे तो वाई की वैल्यू कितनी आनी चाहिए भाई, Seventy upon three point five, it's mean it will be equal to twenty. मतलब कि y का आंसर हुआ twenty, that is option number B. Option number B is the right answer. Next question is the ratio of the income of A and B in 2020 was five is to four. 2020 में ये है 2020, 2020 में ये A है और ये B है, इनकी सैलरी का ratio है 5, इसकी 5 रुपए है, इसकी 4 रुपए। The ratio of their individual incomes in 2020 and 2021 were four is to five and two is to three. अब इनकी इंडिविजुअल सैलरी में जो ratio है 2020 से 2021 में वो क्या है कि अगर उनकी 2020 में ए की 4 थी तो अब कितनी हो गई, 5 हो गई, और बी की अगर 2 थी तो अब कितनी हो गई, 3 हो गई। तो इसको क्या करेंगे हम, ये जो ऊपर के 4 टर्म है ना, 1 2 3 एंड 4, इन सभी का एलसीएम लेंगे और इन सभी का एलसीएम आएगा 20। सभी का एलसीएम 20 आएगा। तो हम क्या करेंगे, यहां पर भी 20 बनाने की कोशिश करेंगे। तो 20 बनाने के लिए ये है 2021, 20 बनाने के लिए इस वाले टर्म में किसकी मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, 5 और 4 की। अब 5 की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो इसमें भी करनी पड़ेगी। भाई मान लो ये जो है ए की सैलरी ये 20 है, अगर ए की सैलरी 20 है तो ये कितना होगा, पहले 4 थी अब 5 बन गई, तो 4 की वैल्यू अगर 20 के बराबर है तो 5 की वैल्यू 25 के बराबर होगी। यानी कि 2020 में अगर ये सैलरी 20 थी तो 2021 में ये आ जाएगी 25। सिमिलरली यहां पर देखो, अगर ये सैलरी 20 है यानी कि 5 की वैल्यू 20 है तो 4 की वैल्यू रह जाएगी 16, 4 की वैल्यू 16 रह जाएगी, इसको 16 करेंगे, ये हो गई 4 की वैल्यू 16। 4 की वैल्यू अगर 16 है तो देखो 16 से 2 बराबर 16 तो 3 बराबर कितना, ये आपको बताना है। टोटल 8 गुना है ना, तो ये भी 8 गुना हो जाएगा, तो यहां पर वैल्यू आ जाएगी 24। तो 2020 से 2021 में जो सैलरी में चेंजेस आए हैं वो है 25:24। कहा है कि यदि 2021 में ए और बी की कुल आय 7,05,600 है, तो यहां से इन दोनों को ऐड करके हमें पता चलेगा कि भाई हमारे अकॉर्डिंग तो दोनों की सैलरी केवल उनचास रुपए है, बट क्वेश्चन में ये सैलरी दी हुई है 705600। तो आपको बताना है कि 2021 में बी की आय कितनी थी, यानी कि इस 24 की वैल्यू आपको बतानी है। तो क्या करना है, उनचास से पूरी इक्वेशन को डिवाइड करो और 24 से मल्टीप्लाई, यहां पर आ जाएगा आपका फाइनल आंसर। तो डिवाइड करने पर सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और ये होगा सेवन वन जा सेवन, सेवन एट जा fifty six, zero zero, again seven से ये डिवाइड नहीं होगा दोबारा, अगेन सेवन वन ज़ा सेवन और सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, थ्री सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन अप्रोक्सीमेटली इतना होगा। ट्वेंटी फोर से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने पर इसका आंसर आएगा ट्वेंटी फोर थ्री ज़ा सेवेंटी टू, ट्वेंटी फोर फोर ज़ा ninety six, ninety six plus seven one zero three, twenty four five ज़ा वन ट्वेंटी और ये हो जाएगा वन थर्टी, ट्वेंटी फोर वन ज़ा ट्वेंटी फोर थर्टी सेवन, तो three seven zero three two zero, तीन लाख सत्तर हजार तीन सौ बीस, तीन लाख सत्तर हजार तीन सौ बीस ये आएगा इसका right answer after solving. Okay, next question देखो। P और Q क्रमशः एक लाख पचास हजार और चार लाख पचास हजार रुपए की पूंजी के साथ एक दुकान शुरू करते हैं। एक वर्ष के बाद दो लाख रुपए के लाभ में से P को लाभ का हिस्सा और वेतन के रूप में कुछ पैसा मिलता है जो कि लाभ का हिस्सा नहीं है। यदि P को कुल नब्बे हजार रुपए मिलते हैं तो उसका कितना वेतन मिलता है। देखो भाई, P को एक्चुअल में मिलने कितने चाहिए। सबसे पहले ये P है और ये Q है। अगर इनकी रिस्पेक्टिव सैलरी दी हुई है तो इनका ratio निकालेंगे कि P और Q को कितनी सैलरी मिलनी चाहिए। ये तीन जीरो से ये थे जीरो कैंसिल, पंद्रह एकम पंद्रह और पंद्रह तीन पैंतालीस। अगर P को एक रुपया मिलता है तो Q को मिलते हैं तीन। टोटल कितना हुआ? टोटल दो लाख रुपए का प्रॉफिट है। ये है दो लाख रुपए का प्रॉफिट। अब इस टोटल प्रॉफिट में से अगर इसको इसी ratio में डिवाइड किया होता तो डिवाइड करने पर डिवाइड करने पर इनको इक्वली मिल जाता। बट P को कितना पोर्शन मिला, जो P को हिस्सा मिला उसमें मान लो X तो है सैलरी प्लस X सैलरी मिलने के बाद जो रिमेनिंग पोर्शन होगा उस रिमेनिंग पोर्शन का, यानी कि इसमें से जब आप X सैलरी को निकाल दोगे तो ये रिमेनिंग पोर्शन होगा। इस रिमेनिंग पोर्शन का वन बाय फोर भी तो मिला होगा, यानी कि एक बटे चार। ये ही पूरा पूरा पोर्शन किसके बराबर है? नब्बे हजार के बराबर है एज पर क्वेश्चन। यही तो पूरा का पूरा पोर्शन नब्बे हजार के बराबर है। तो आप इसको सॉल्व करके देखो, चार से ये गया पांच बार, ये वैल्यू आपकी कितनी बचेगी? ये वैल्यू बचेगी पचास हजार। और ये वन बाय फोर की वन से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर इसमें क्या करेंगे, x को माइनस माइनस हो जाएगा ना, वन बाय फोर की x से मल्टीप्लाई करने पर माइनस के वन बाय फोर एक्स, और इसको x में से माइनस करेंगे तो ये बचेगा थ्री बाय फोर एक्स। तो इसको आप लिख सकते हो तीन बटे चार एक्स प्लस फिफ्टी के।
तीन बटे चार एक्स प्लस फिफ्टी के और ये वैल्यू बराबर है नाइन्टी के के। अगर ऐसा है तो इसको इधर ले जाके माइनस कर देंगे और नब्बे में से पचास गए तो बचेगी वैल्यू चालीस। तो three x plus four, three upon four x की वैल्यू कितनी आ गई? ये वैल्यू आ गई फोर्टी के। तो यहाँ से जब आप सॉल्व करोगे फोर फोर द सिक्सटीन, सिक्सटीन बाई थ्री आ जाएगी एक्स की वैल्यू। तो आपको बताना है कि उसे कितना वेतन मिलता है। वेतन मिला था उसको एक्स, तो इसका आंसर कितना आएगा? One sixty upon one six zero upon three के, यानी कि अप्रोक्सीमेटली ये आंसर आएगा five three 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 three. ये आएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अच्छा, इस क्वेश्चन को आप एक तरीके से और कर सकते हो। देखो, क्योंकि उसने ये पूछा है कि टोटल ना दो लाख के प्रॉफिट में से पी को कितना हिस्सा मिलेगा। अगर नब्बे हजार पी को मिल गए तो इसमें से बचे कितने? इसमें से बचेंगे भाई आपके one one zero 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 zero. दो लाख में से नब्बे हजार गए तो एक लाख दस हजार बचेंगे। ये एक लाख दस हजार किसको मिले होंगे? क्यू को मिले होंगे। तो क्यू का अगर ratio एक लाख दस हजार है तो आपको टोटल अमाउंट इसमें से निकालनी होगी। तो एक लाख दस हजार अगर क्यू को मिले तो पी को कितने मिले, उनके हिस्से के रूप में कितने मिले होंगे? तो ये हिस्से के रूप में निकालने के लिए तीन से डिवाइड करेंगे, यानी कि यहाँ से पी का जो हिस्सा आएगा ये आ जाएगा three six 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 six, छत्तीस हजार छह सौ छियासठ। और टोटल कितने मिले हैं? नब्बे हजार। तो इसमें से जब आप छत्तीस हजार छह सौ छियासठ निकाल दोगे तो तिरपन हजार तीन सौ तैंतीस आ जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक व्यवसाय में ए और बी के निवेशों का अनुपात सात अनुपात पांच है और एक वर्ष के अंत में उनके लाभ का अनुपात दो अनुपात पांच है। ये ए और बी है, इन्होंने सेवन और फाइव के ratio में तो जो बिजनेस में इन्वेस्टमेंट किया और एक साल के बाद उनका जो प्रॉफिट हुआ वो प्रॉफिट का ratio है टू इज टू फाइव। अब कहा है कि यदि ए ने एक महीने छह महीने के लिए पैसा लगाया तो बी ने कितने समय के लिए निवेश किया, तो यहाँ पर हम एक्स एज्यूम कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, देखो सेवन सिक्स फोर्टी टू, फोर्टी टू की वैल्यू अगर टू है तो फाइव एक्स की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, नहीं कि फाइव किसकी वैल्यू होनी चाहिए, आपको ऐसे समझना है। टू किसकी वैल्यू है, फोर्टी टू बयालीस की वैल्यू है। ये जो दो आई ये बयालीस की वैल्यू आई, तो एक का मतलब क्या होगा इक्कीस, और पांच का मतलब कितना हो जाएगा, पांच का मतलब हो जाएगा एक सौ पांच।
पाँच का मतलब हो जाएगा 105। तो ये किसके बराबर है? ये फाइव, जैसे कि टू किसके बराबर था? सेवन इंटू सिक्स के, ऐसे ही पाँच किसके बराबर हो जाएगा? फाइव एक्स के बराबर। और अगर फाइव एक्स के इक्वल फाइव है तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई? ट्वेंटी वन मंथ। तो ट्वेंटी वन मंथ होगा इस क्वेश्चन का right answer, that is option number B. Next question है कि भाई पंद्रह और चौबीस का तीसरा अनुपात आपको इसमें बताना है। पंद्रह और चौबीस का तीसरा अनुपात, थर्ड ratio के लिए मैंने फॉर्मूला आपको बताया था, जो थर्ड प्रोपोर्शन होता है तो ए और बी और सी या ए और बी का अगर तृतीय अनुपात पूछे तो फॉर्मूला होता है भाई बी स्क्वायर अपॉन ए। यहां पर भी हम सेम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे कि चौबीस का स्क्वायर बटे पंद्रह, चौबीस गुना चौबीस बटे में आ जाएगा पंद्रह, ये तीन से गया पांच बार, ये गया आठ बार। अब मल्टीप्लाई करोगे तो सोलह चौक चौसठ और सोलह दूनी बत्तीस और छह अड़तीस, यानी कि थर्टी एट पॉइंट फोर, ये आ जाएगा इसका राइट आंसर। अच्छा, अपॉन में फाइव ही दिया हुआ है, चलो अगर अपॉन में फाइव दिया है तो ये होगा one ninety two upon five. One ninety two upon five है ऑप्शन नंबर सी, तो ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक पंसारी को पंद्रह रुपए और बीस रुपए प्रति किलोग्राम की दो किस्मों की दालों को किस अनुपात में मिलाना चाहिए ताकि अट्ठारह रुपए प्रति किलोग्राम का मिश्रण प्राप्त हो सके। इस टाइप का एलिगेशन का एक क्वेश्चन हमने पिछली क्लास में भी कराया था। तो करना क्या है कि ये तो पंद्रह रुपए किलो है और ये बीस रुपए किलो है, इन दोनों को मिक्स करके अट्ठारह रुपए किलो की कोई चीज बनाई जाती है तो किस ratio में बटेगी? देखो ये तो ratio टू आएगा और यहां पर ratio आ जाएगा थ्री, तो इसका डायरेक्ट आंसर होगा दो अनुपात तीन और ये है आपका option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन बिल्कुल सेम यही है कि नौ और इक्कीस का तीसरा समानुपाती ज्ञात करें। जैसा कि आपको पता है कि इक्कीस का स्क्वायर बटे नौ, यही तो होगा कि भाई दूसरे वाले पद का तो स्क्वायर कर दो और बटे में करो नौ, तो नौ से डिवाइड करने पर ये तो कितना आ जाएगा सात और अगेन ये आ जाएगा सात, इसका राइट आंसर होगा फोर्टी नाइन, यानी कि option number A will be the right answer. Next question है, वर्तमान में माया और छाया की आयु का अनुपात छह अनुपात पांच है, ये एम है और ये है सी।
माया और छाया, इनकी आयु का अनुपात वर्तमान में तो है पांच अनुपात छह और अब से पंद्रह वर्ष के बाद नौ अनुपात आठ हो जाता है। तो पंद्रह साल के बाद कितना हो जाता है? नौ अनुपात आठ। तो एक बात तो क्लियरली अंडरस्टूड है कि जो डिफरेंस होता है ना आयु का, वो पूरे के पूरे लाइफ, थ्रू आउट योर लाइफ हमेशा बराबर होता है। तो माया और छाया का प्रेजेंट में अंतर एक साल का है और पंद्रह साल बाद भी एक साल का है। <clears throat> मतलब जो हमें वैल्यू गिवन है ना, ये सारी की सारी एकदम सही से फ्रेम है। अब छह साल से नौ साल तक पहुंचने में तीन वर्ष लग रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये पंद्रह है। तीन का मान पंद्रह तो एक का मान पांच, एक यूनिट की वैल्यू पांच के बराबर। तो माया की वर्तमान आयु छह ना होकर के छह यूनिट की वैल्यू यानी कि छह पंजे तीस, तीस साल होगी right answer, that is option number third. Next question है कि ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात पांच है। यदि पांच वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात तेरह अनुपात बीस हो जाता है तो बी की वर्तमान आयु क्या है? देखो प्रेजेंट में जो एज है ये ए है और ये बी है। प्रेजेंट में थ्री RATIO पांच है, थ्री RATIO फाइव, और पांच साल के बाद, अब से पांच साल के बाद जो RATIO हो जाएगा ये है थर्टीन इज टू ट्वेंटी। अब अगर यहां पर इनका डिफरेंस देखा जाए तो दो वर्ष का है और यहां पर इनका डिफरेंस है सात वर्षों का, जबकि डिफरेंस जो होता है एज का वो हमेशा के लिए बराबर होता है। तो क्या करेंगे, इसमें तो सात की मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों में और इसमें दो की मल्टीप्लाई करेंगे दोनों में। तो मल्टीप्लाई करने पर जो हमें नए चीजें, नए RATIO मिलेंगे वो क्या होंगे, ये ए हुआ ये बी हुआ, इसकी तो प्रेजेंट एज हो जाएगी इक्कीस और इसकी हो जाएगी पैंतीस। यहां पर टू से मल्टीप्लाई करने के बाद ये छब्बीस और ये होगी चालीस, और डिफरेंस कितना है पांच वर्ष बाद। एक्चुअल में भी पांच ही वर्ष का आ रहा है और हमारे क्वेश्चन में भी, हमारे जो डाटा है उसमें भी पांच ही वर्ष का शो कर रहा है। तो बी की वर्तमान आयु क्या होगी, जो इसमें एग्जैक्ट वैल्यू लिखी हुई है, ये हुआ राइट आंसर, यानी कि thirty five years is the right answer. Next question है कि सात वर्ष की आयु में ए और बी की आयु का अनुपात सेवन इयर्स एगो है, ये एक्चुअली एज नहीं है, सेवन इयर्स अगो, सात साल पहले जो ए और बी की आयु का अनुपात था वो था चार अनुपात पांच।
चार अनुपात पांच था सात साल पहले, माइनस सेवन लिखा मैंने। एट ईयर हैंस, आठ साल बाद जो ratio होगा ये नौ अनुपात दस हो जाएगा, कहीं वर्तमान होगा और फिर ये दिया हुआ है आठ साल बाद, तो आठ साल बाद जो ratio होगा ये कितना हो जाएगा, नौ अनुपात दस। तो यहां पर भी इनकी आयु का अंतर एक ही है और यहां पर भी एक है, तो डाटा बिल्कुल सही है। लेकिन डिफरेंस एक्चुअल में कितना आया सात साल पहले और आठ साल बाद, यानी कि पंद्रह साल का डिफरेंस आ रहा है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, और हमारे डाटा के अकॉर्डिंग डिफरेंस आ रहा है पांच सालों का। तो कितना गुना है क्वेश्चन में, सब कुछ थ्री टाइम दिया हुआ है क्वेश्चन में। आपसे पूछा है कि उनकी प्रेजेंट एज का सम कितना होगा, तो सात साल पहले की एज निकालें सबसे पहले। अगर हम सात साल पहले की एज निकालें तो ये तो होगी चार तिया बारह और ये हो जाएगी पांच तिया पंद्रह, बारह और पंद्रह मिलकर के बन गए सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन। ये हो गई इन दोनों की एज सात साल पहले। अब वर्तमान के लिए सात साल तो ए में जुड़ेंगे और सात साल बी में जुड़ेंगे, यानी कि चौदह साल इसमें और ऐड हो जाएंगे। और फोर्टीन इयर्स ऐड करने के बाद ये हो जाएगी फोर्टी वन ईयर्स उनकी दोनों की टोटल एज का सम, यानी कि ऑप्शन नंबर ए होगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक मां की वर्तमान आयु का पुत्री की आयु से अनुपात सात अनुपात एक है। ये मदर है और ये डॉटर है, इनकी एज का ratio है सेवन इज टू वन। पांच वर्ष बाद अनुपात चार अनुपात एक हो गया, ये तो वर्तमान में है, और पांच साल के बाद ये ratio कितना बन जाता है, फोर इज टू वन। अब अगर आप डिफरेंस देखो, यहां पर छह का डिफरेंस है और यहां पर तीन का डिफरेंस है, तो इस डिफरेंस को मेंटेन करने के लिए टू से मल्टीप्लाई करेंगे इस वाले टर्म में। टू से मल्टीप्लाई करने के बाद ये ratio आठ अनुपात दो में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि ये बन जाएगा एट इज टू टू। अब देखो यहां पर भी सिक्स का डिफरेंस और यहां पर भी सिक्स का डिफरेंस, लेकिन हमारे अकॉर्डिंग ऐसा केवल और केवल एक साल में हो रहा है और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये डाटा पांच साल में कन्वर्ट हो रहा है, तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, फाइव होगी, यानी कि पांच गुना होगी। आपसे पूछा है कि उनकी वर्तमान आयु में कितना अंतर है, अंतर कितना है उनका, छह वर्ष का है, तो छह की आप पांच से गुना करोगे यानी कि तीस वर्ष का अंतर। ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि आठ वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात पाँच अनुपात चार था। ये हो गए आठ वर्ष पहले की बात, और ये ए है, ये बी है। पाँच अनुपात चार था और उनकी वर्तमान आयु का अनुपात छह अनुपात पाँच है। प्रेजेंट में कितना हो जाता है? सिक्स इज टू फाइव. आप अगर डिफरेंस देखो तो यहाँ पर भी वन का है और यहाँ पर भी वन का है, यानी कि दोनों की एज का जो डिफरेंस है वो सही से मेंटेन है। कहा है अब से सात वर्ष बाद ए और बी की आयु का योग कितना होगा? सात वर्षों के बाद योग पूछा हुआ है, ratio नहीं। तो आप क्या करोगे? यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में एक साल लग रहा है हमारे अकॉर्डिंग, बट क्वेश्चन में लग रहा है आठ साल। तो जितना भी डाटा है वो टोटल आठ गुना है। इसका मतलब उनकी वर्तमान आयु का सम कितना होगा? ग्यारह ना होकर के उसका आठ गुना होगा, यानी कि अठासी। ये हो गया वर्तमान आयु का सम, प्रेजेंट एज का सम। कहा है अब से सात साल बाद, सात साल बाद में क्या होगा भाई? सात साल में सात तो ए की आयु बढ़ेगी और सात ही बी की आयु बढ़ेगी, दोनों की आयु बढ़ जाएगी चौदह वर्ष। बढ़ने के बाद टोटल सम कितना आएगा? एक सौ दो साल, यानी कि ऑप्शन नंबर बी होगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्तमान में ए बी से आठ वर्ष छोटा है, यदि चार वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात एक अनुपात दो था, ये ए है और ये बी है, चार साल पहले इनकी आयु का अनुपात एक अनुपात दो था, तो आप एक बात बताओ, अगर वर्तमान में ये जो ए है वो बी से आठ वर्ष छोटा है तो चार साल पहले भी तो आठ ही वर्ष छोटा होगा। भाई ऐसा थोड़ी ना है कि चार साल पहले उनकी आयु का अंतर कुछ और होगा, सेम सेम होगा पहले की तरह। अगर ये डिफरेंस चार है लेकिन हमारे अकॉर्डिंग क्या है, एक है, तो एक्चुअल में हम इसकी चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार साल पहले जो उनकी एज थी वो चार और आठ थी। अब देखो इनका डिफरेंस चार वर्ष का आ गया। तो कहा है कि बी की वर्तमान आयु कितनी है, तो वर्तमान में अगर चार साल पहले आठ वर्ष थी तो वर्तमान के लिए क्या करेंगे, चार और ऐड कर देंगे, बारह वर्ष, यानी कि ऑप्शन नंबर सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो ये थे आपके आज की क्लास के कुछ क्वेश्चंस जो ratio एंड प्रोपोर्शन में एज वाले बेसिस पे आते हैं। इसमें एक दो टाइप के क्वेश्चंस और हैं जो बहुत ही अच्छे लेवल के हैं और एक दो बार आपके एग्जामिनेशन में पूछे भी गए हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में आगे की सीरीज के साथ। तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।